सब्सक्राइब कीजिए caring you online Hindi channel को और प्रेस कीजिए बेल आइकॉन इसी तरह की हेल्थ और ब्यूटी टिप्स रेगुलर बेसिस पर देखने के लिए। और आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ एक ऐसा अमेजिंग पैक जो कि आपके चेहरे को, आपकी उम्र को इंस्टेंटली 10 साल पीछे ले जाएगा, आपके चेहरे की loose skin को टाइट करेगा, चेहरे की झुर्रियों, झाइयों और फाइन लाइंस को ख़त्म करेगा। और ख़ास तौर पर अगर आप किसी फंक्शन में जा रही हैं और आप चाहते हैं कि आपका चेहरा एकदम ब्राइट दिखे, ग्लोइंग दिखे, टाइट दिखे आपकी स्किन, तो ये पैक आप ज़रूर यूज़ कीजिए क्योंकि इतने, इसके इतने ज़्यादा अच्छे रिजल्ट हैं। एक बार जब आप इसको यूज़ करेंगे तो बार-बार अपने आप को उसको यूज़ करने से नहीं रोक पाएंगी। तो चलिए शुरू करते हैं इस एक बहुत ही मिरेक्युलस अमेजिंग पैक के बारे में जानना। और इसको बनाने के लिए जो मैं सबसे पहली चीज़ ले रही हूँ वो है mulethi powder या यष्टिमधु पाउडर या licorice powder. Licorice powder के बारे में जितनी भी बात की जाए उतनी कम है क्योंकि इसके इतने सारे फ़ायदे हैं और अब तो ये साइंटिफिकली प्रूव भी हो चुका है कि मुलेठी में पाया जाने वाला इसका एक्सट्रैक्ट आपके चेहरे के रंग को निखारता है, दाग धब्बों को कम करता है, aging से रिलेटेड जितने भी प्रॉब्लम्स होती हैं, फिर चाहे वो झाइयाँ हो, झुर्रियाँ हो, फाइन लाइन्स हो, आंखों के चारों तरफ झुर्रियों का दिखना हो, saggy skin का होना हो, pigmentation हो, उन सभी से छुटकारा दिलाने में licorice powder बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसमें जो दो खास कंपोनेंट होते हैं जिन्हें ग्लाइसिराइजीन और ग्लाइविरिडीन कहते हैं, वो खास तौर पर आपकी स्किन को इंस्टेंटली टोन करने में, कलर इम्प्रूव करने में, टाइट करने में और pigmentation को हटाने में बहुत ज़्यादा असरदार माने जाते हैं। तो ये तो बात हुई licorice powder की जो कि मैं इस रेमेडी में यूज़ कर रही हूँ। अगला इंग्रेडिएंट मैं इस पैक को बनाने के लिए लूँगी coffee powder. और हम सभी जानते हैं कि coffee powder कितना अच्छा माना जाता है जब भी बात की जाती है स्किन को डीपली क्लीन करने की, डिटॉक्सीफाई करने की, पोर्स को डीपली क्लीन करती है, उनको टाइट करती है, फॉलिकल स्टिमुलेट करती है आपकी स्किन में, जिससे कि अंदर से नई सेल आती है, न्यू सेल रिजनरेशन होता है, जिससे कि ना सिर्फ स्किन इलास्टिसिटी बढ़ती है बल्कि चेहरे पर एक बहुत अच्छा ग्लो भी आता है और antiaging रिजल्ट तो फिर इसके मिलते ही हैं। तो दूसरा इंग्रेडिएंट हुआ coffee powder. अगली चीज़ जो मैं इस पैक को बनाने के लिए यूज़ कर रही हूँ और जो खास तौर पर aging से रिलेटेड प्रॉब्लम्स से छुटकारा दिलाने में बहुत असरदार है और वो है Apple Paste. Apple Paste मैं आप सभी को पहले भी कई बार बता चुकी हूँ कि बहुत अच्छा सोर्स माना जाता है विटामिन ए का, और विटामिन ए aging से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स होती हैं आपके चेहरे पर, आपकी स्किन पर, उनको ठीक करने में और उनसे छुटकारा दिलाने में काफ़ी असरदार माना जाता है।
और जब इस रेमेडी में Apple Paste यूज़ किया जाता है तो इसके इतने अच्छे रिजल्ट आपको मिलते हैं कि आप खुद जब यूज़ करेंगी तो आपको खुद फील होगा, अपने चेहरे पर जो फ़र्क दिखाई देगा वो आप खुद महसूस कर पाएंगी। अगली और आखिरी चीज़ जो मैं इस पैक को बनाने के लिए यूज़ कर रही हूँ वो है गोंद का जेल। जी हाँ, बिल्कुल गोंद का जेल जो मैं अपनी पहले भी कई सारी रेमेडीज़ में यूज़ कर चुकी हूँ। और ये है कीकर की गोंद का जेल। ये गोंद कतीरा नहीं है, मैं बार-बार आप सभी को इसलिए बताती हूँ क्योंकि कई लोग कंफ्यूज होते हैं गोंद कतीरा और Keekar Gond में, दोनों बिल्कुल अलग होती हैं। गोंद कतीरा आप पानी में भिगोएंगी तो ये फूल जाएगी और जब Keekar Gond आप पानी में डुबोते हैं तो ये घुल जाती है पूरी तरह से और एक बहुत अच्छी क्वालिटी का जेल आपको मिल जाता है। और ये गोंद इतनी ज़्यादा फ़ायदेमंद है आपकी स्किन को टाइट करने में, आप यकीन मानिए जब इसको यूज़ करते हैं तो इंस्टेंटली इतने अच्छे रिजल्ट आपको मिलते हैं। इंस्टेंटली आपके चेहरे पर जो इफ़ेक्ट आता है वो आपको 10 साल पीछे ले जाता है, आपकी उम्र 10 साल कम दिखना शुरू हो जाती है। और जब रेगुलर बेसिस पर यूज़ करते हैं तो इसके काफ़ी सारे फ़ायदे हैं, जैसे आपकी स्किन टाइट होती है, saggy skin से आपको छुटकारा मिलता है और जब स्किन टाइट होती है तो फाइन लाइंस भी आपकी ठीक होती हैं, wrinkles दिखना कम हो जाती हैं और रिजल्टेंट आपकी स्किन दिखती है स्मूथ और सपल। तो ये तो बात हुई सारे इंग्रेडिएंट की। अब इस पैक को बनाना कैसे है वो मैं आपको बता देती हूँ। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक चम्मच mulethi powder. अगर आपके पास पाउडर है तो आप पाउडर ले लें और अगर आपके पास licorice रूट है तो उसको भी किसी साफ पत्थर पर घिस कर उसका पेस्ट बनाकर, जैसे हम चंदन पत्थर पर घिसते हैं बिल्कुल वैसे ही मुलेठी भी आप पत्थर पर घिसकर उसका पेस्ट बना सकती हैं और एक चम्मच इस रेमेडी में यूज़ कर सकती हैं। तो एक चम्मच मैं ले रही हूँ mulethi powder, एक ही चम्मच मैं लूँगी coffee powder. किसी भी ब्रांड की कॉफ़ी आप ले सकते हैं, कोई भी पर्टिकुलर ब्रांड नहीं है, कोई भी अच्छा ब्रांड इस पैक में यूज़ कर लें। तो एक चम्मच मैं ले रही हूँ coffee powder. अगला इंग्रेडिएंट है Apple Paste और Apple Paste भी मैं ले रही हूँ एक चम्मच। और जो आखिरी चीज़ मैं इस रेमेडी में मिला रही हूँ वो है गोंद का जेल। और गोंद का जेल आपको यहाँ पर लगभग दो चम्मच लेना है। और इसका जेल बनाने के लिए जब भी आप इस रेमेडी को यूज़ करना चाहें तो करीब 15 से 20 मिनट पहले गो-, सूखी गोंद को लें, उसको हल्का सा दरदरा करें और फिर साफ पानी में या गुलाब जल में जो भी आपके पास अवेलेबल हो उसमें डुबो दें। 15-20 मिनट में ही आप देखेंगे कि ये बहुत अच्छे से घुल जाएगी और इसका एक बढ़िया सा जेल आपको मिल जाएगा। तो 2 चम्मच जेल मैंने इसमें डाल दिया है। अब ये सारी चीज़ें आपकी इस बॉल में आ गई हैं, इनको आपस में अच्छी तरह से मिला दें और पैक तैयार कर लें।
वैसे तो इस पैक की कंसिस्टेंसी काफ़ी अच्छी होती है और ये लगाने में भी आसान होता है, लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है कि थोड़ा सा ये लगाने में मुश्किल हो रहा है तो आप इसमें आधी चम्मच राइस पाउडर भी ऐड कर सकती हैं, जिससे कि इसकी कंसिस्टेंसी बेहतर हो जाएगी और फिर ये आपको चेहरे पर आसानी से एक पैक की तरह लग जाएगा। फिलहाल मैं यहाँ पर ऐड नहीं कर रही हूँ, सिर्फ एक सजेशन है कि अगर आपको इसकी कंसिस्टेंसी से कोई प्रॉब्लम है, आपको आसानी से चेहरे पर नहीं लग रहा है, तो फिर आप इसको ऐड कर सकती हैं। तो ये आपका पैक बनकर बिल्कुल तैयार है लगाने के लिए चेहरे पर। अब अपने चेहरे को पहले साफ कर लें, थोड़ा सा धो लें हल्के गुनगुने पानी से, गर्दन को साफ कर लें और फिर इसके बाद इस पैक को इवनली पूरे चेहरे और गर्दन पर फैला लें और 20 से 25 मिनट के लिए इसको अपने पूरे चेहरे पर लगा रहने दें। जब ये पूरी तरह से सूख जाए तो इसको हल्के गुनगुने पानी से धो लें और अपना चेहरा साफ कर लें। एक और बात मैं यहाँ पर बताना चाहूँगी कि जब आप इस पैक को अपने चेहरे पर लगाए हुए होते हैं तो ये बहुत खींचता है आपकी स्किन को, बहुत ज़्यादा टाइटनेस इफेक्ट आपको फील होंगे, शायद इतने ज़्यादा टाइटनेस आपको फील होगी कि आप बोल भी नहीं पाएंगे, वो गोंद की वजह से है, तो डरे नहीं। और इस पैक को लगाने के बाद बिल्कुल भी बात ना करें, अपने चेहरे को बिल्कुल रिलैक्स मोड में रखें, क्योंकि अगर आप बात करेंगे तो आपकी स्किन खिंचेगी और इससे आपको wrinkles और ज़्यादा आ सकते हैं। इसके साथ ही वो लोग जिनकी स्किन ऑलरेडी बहुत ड्राई है, वो लोग इस पैक को यूज़ करना चाहते हैं तो फिर आप इस पैक में आधी चम्मच तिल का पाउडर भी ऐड कर लें, क्योंकि तिल का पाउडर नेचुरली स्किन को मॉइस्चराइज करता है, नमी देता है, जिससे कि गोंद की वजह से जो ड्राइनेस इफेक्ट थोड़े बहुत आते हैं वो बैलेंस हो जाएंगे और फिर बहुत ज़्यादा ड्राइनेस आपकी स्किन पर नहीं आएगी। आप चाहे तो कुछ बूंदें Glycerine की भी इस पैक में ऐड कर सकती हैं। ये सिर्फ तब आपको करना है जब आपकी स्किन ऑलरेडी बहुत ज़्यादा ड्राई हो या फिर किसी भी पैक को लगाने से ड्राइनेस आपके चेहरे पर आ जाती है। वो लोग जिनकी स्किन ऑयली है या कॉम्बिनेशन है, उनको कोई भी एक्स्ट्रा एडिशन करने की ज़रूरत नहीं है। जैसा मैंने बताया है बिल्कुल वैसा का वैसा ये पैक वो यूज़ कर सकते हैं। तो आप हफ्ते में इस पैक को एक बार, मैक्सिमम दो बार तक भी यूज़ कर सकते हैं और जब रेगुलर बेसिस पर इसको यूज़ करते हैं आप कुछ दिनों तक, तो आप देखेंगे कि इतने अच्छे टाइटनिंग इफेक्ट आपको आपकी स्किन पर दिखना शुरू होंगे कि हर कोई आपसे इसका राज पूछेगा। तो आपको ये रेमेडी कैसी लगी, ये video कैसा लगा, ये मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए, मुझे ज़रूर बताइए। इसको लगाने के बाद आपको जो रिजल्ट मिलते हैं वो मुझे बताइए और इस रेमेडी को अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ भी शेयर कीजिए, जिससे कि वो भी इससे फ़ायदा ले पाए। और अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर ले, जिससे कि जैसे ही मैं कोई अच्छी सी रेमेडी आप सभी के साथ शेयर करती हूँ आप उसे देख पाएँ और उससे फ़ायदा ले पाएँ। मैं आपसे मिलती हूँ अगले video में किसी इसी तरह की अच्छी रेमेडी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।